हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel explain only for you में। तो आज के वीडियो में हम आप लोगों को सिखलाने वाले हैं कि भाग कैसे किया जाता है, ठीक है। वो भी इतनी बड़ी संख्या में आपको छोटी से छोटी संख्या से हम भाग करना सिखलाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम वीडियो को लेट ना करते हुए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, इतनी बड़ी संख्या में आपको पाँच से भाग देना है, ठीक है। तो आप कैसे दे सकते हैं इतनी बड़ी संख्या में इस छोटी संख्या से, तो आप लोग इस वीडियो को सिर्फ अंत तक देखते रहिएगा, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले हमको क्या करना है, इस पाँच में आपको इस पाँच से भाग करना है, ठीक है। तो पाँच में आपको पाँच से भाग करने के लिए आपको पाँच का पहाड़ा उतना ही बार पढ़ना होगा कि इस पाँच से अधिक ना हो लेकिन पाँच से कम हो जाए वो ठीक है, ठीक है। तो देखिए, अगर हम पाँच का पहाड़ा एक बार पढ़ते हैं तो कितना होगा, तो पाँच कम पाँच होगा। तो यहाँ पर आपको पाँच लिख देना है, ठीक है। पाँच लिखने के बाद आपको यहाँ पर माइनस का चिन्ह देना है, ठीक है। अब देखिए, जब माइनस का चिन्ह यहाँ पर हम दे दिए हैं तो पाँच में से पाँच घटाएंगे, तो पाँच में से जब पाँच घटाएंगे तो जीरो बचेगा, इसलिए हमको इसको काट देना है, ठीक है। अब देखिए, ऊपर से हम एक अंक को उतारेंगे, वो क्या अंक है, तो वो छः अंक है, मतलब छः ही एक, एक ऐसी संख्या है जो यहाँ पर उतरेगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपको छः सिर्फ उतारना है, ठीक है। क्या करना है, सिर्फ छः को ही उतारना है। तो अब देखिए, इस छः में आपको पाँच से भाग देना है, ठीक है। तो देखिए, पाँच का पहाड़ा आप उतना ही बार पढ़िएगा कि इस छः से अधिक ना हो लेकिन छः से कम हो जाए वो ठीक है, ठीक है। तो चलिए हम पाँच का पहाड़ा एक बार पढ़ते हैं, ठीक है। अगर पाँच का पहाड़ा एक बार पढ़ते हैं तो पाँच एकम पाँच होगा, तो आपको यहाँ पर पाँच लिख देना है और यहाँ पर माइनस का चिन्ह दे देना है, ठीक है। अब देखिए, छः में से अगर आप पाँच घटाइएगा तो कितना बचेगा, तो एक बचेगा, तो एक आपको यहाँ पर लिख देना है, ठीक है। अब देखिए, ऊपर से एक संख्या उतार देना है, वो कौन सी संख्या है, तो वो जीरो है, तो यहाँ पर जीरो उतर जाएगा, ठीक है। तो ये संख्या क्या बन गई, तो ये संख्या दस बन गई, ठीक है। तो अब हम दस में पाँच से भाग देंगे, ठीक है। तो दस में पाँच से हम भाग कैसे दें, तो हम पाँच का पहाड़ा उतना ही बार पढ़ेंगे कि ये दस आ जाए लेकिन दस से अधिक न हो, ठीक है। तो हम पाँच का पहाड़ा दो बार पढ़ेंगे, ठीक है। पाँच का पहाड़ा हम दो बार पढ़ेंगे तो पाँच दूना क्या होगा, तो पाँच दूना का दस होगा, तो दस आपको यहाँ पर लिख देना है, ठीक है। अब देखिए दस लिखने के बाद आपको यहाँ पर माइनस का चिन्ह दे देना है। अब देखिए अगर दस में से अगर आप दस घटाइएगा तो कितना बचेगा, तो जीरो तो ही बचेगा, तो आपको इसको काट देना है, ठीक है। जब काट दीजिएगा तो यहाँ पर क्या है, तो यहाँ पर पंद्रह है, ठीक है। तो हम यहाँ से दो संख्या को उतार सकते हैं, ठीक है। जैसे ही हम यहाँ से दो संख्या यहाँ पर उतारेंगे तो यहाँ पर जीरो बढ़ाना अनिवार्य है, ठीक है। और यहाँ पर जीरो नहीं बढ़ाइएगा तो आपका आंसर गलत आएगा, ठीक है। इसलिए कि हम यहाँ से दो संख्या यहाँ पर उतारेंगे, इसलिए हम यहाँ पर एक जीरो बढ़ाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम पंद्रह उतार देंगे, ठीक है। अब देखिए इस पंद्रह में आपको पाँच से भाग देना है, ठीक है। तो पंद्रह में आप पाँच से भाग दीजिएगा तो आप पाँच का पहाड़ा उतना ही बार पढ़िएगा कि ये पंद्रह आ जाए, लेकिन पंद्रह से अधिक नहीं संख्या होनी चाहिए, ठीक है। तो हम पाँच का पहाड़ा कितना बार पढ़ें कि ये पंद्रह आ जाए, तो हम पाँच का पहाड़ा तीन बार पढ़ेंगे। अगर हम पाँच का पहाड़ा तीन बार पढ़ेंगे तो पाँच तिहाई क्या होगा, तो पाँच तिहाई पंद्रह होगा। तो पंद्रह आपको यहाँ पर लिख देना है, ठीक है। पंद्रह लिखने के बाद आपको यहाँ पर माइनस का चिन्ह लगाना है, ठीक है। जैसे ही हम माइनस का चिन्ह लगाएंगे तो पंद्रह में से पंद्रह घटाएंगे, तो पंद्रह में से पंद्रह घटाएंगे तो जीरो बचेगा, इसलिए आपको इसको काट देना है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर कितना आया, तो इसका राइट आंसर ग्यारह हज़ार दो सौ तीन इसका राइट आंसर आया। तो इस तरह आप आसान तरीका से बड़ी संख्या में वो भी छोटी संख्या से भाग दे सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटी को जरूर दबाना।